हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मेरे यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। आज शिफ्टिंग का थर्ड डे है, थर्ड ब्लॉग मैं शेयर कर रही हूँ। देखते हैं आगे कहाँ तक शिफ्टिंग पहुँची है। ये मैं वहीं से आज अपना वीडियो शुरू कर रही हूँ, जिसमें मैं ज़्यादातर अपना वीडियो शुरू करती थी अपने बेडरूम की विंडो से। यहाँ पे यही व्यू दिखता है, एक छोटा सा बस उधर रोड है और ऊपर स्काई है। यहाँ पे पूरा कंस्ट्रक्शन चल रहा है और बिल्डिंग ही बिल्डिंग दिखती है। तो चलिए देखते हैं क्या क्या हो रहा है पैकिंग। अभी मेरे रूम में कुछ ख़ास नहीं हुआ है, टीवी भी वैसे ही लगा है और ड्रेसिंग टेबल भी मेरी वैसे ही है। ये ट्रेडमिल डिसमेंटल करने आए थे, उन्होंने ट्रेडमिल के कुछ पार्ट्स निकाले हैं। वो अब एक तरह से ट्रेडमिल पूरी तरह से रेडी हो गई है पैकिंग के लिए। ये इसका जो बोर्ड है वो अगर हम इसको बांधेंगे नहीं तो ये बार बार नीचे चला जाता है, तो इसलिए अब एक रोप वो लोग लेके आएंगे, फिर इसको हम नीचे करके बांध देंगे तो ये पूरा फ्लैट हो जाएगा। ये इतना ही हुआ है ट्रेडमिल का थोड़ा। अभी मेरे तो अभी तो ये कपड़े वगैरह भी मैं लेके आई हूँ बाहर से, फोल्ड करने हैं। और यहाँ पे अभी मेरी अलमीरा भी सब सामान रखना है। एक पार्ट अलमीरा का हो गया था थोड़ा सा, ये मैंने नीचे बीच वाले में थोड़ा सा आ, करा है, देखिए खाली हुई है थोड़ी। एक कार्टन मेरा पैक हुआ है। अब आज मेरे हस्बैंड आ गए हैं तो अब हमारी जल्दी जल्दी पैकिंग शुरू होगी। अभी वो लोग गए हैं कार को आ, वो करने के लिए, ले जाके ट्रक में उसको लोड करवाएंगे। तो ड्राइवर आ गया है और हमारा एक ड्राइवर है वो भी मैकेनिक है, वो साथ जा रहा है क्योंकि हमारी कार नीचे से बहुत लीक कर रही थी तो उसने रिपेयर कर दिया है, एकदम ठीक हो गई है। अब हम आ, उसको बस लोड कराना है। एनओसी वगैरह पहले ही हो गया था, तो वही हस्बैंड और बेटा दोनों वहाँ गए हैं। ये मास्टर बेडरूम है, यहाँ पर भी अभी थोड़ी थोड़ी पैकिंग हुई है। यहाँ पे ये बाहर का व्यू है, बाहर भी सामान बहुत है, साइकिल वगैरह सब पैक होनी है। और अभी जो है बेड ऐसे ही है, ये एसी निकाल लिया गया है। एसी का देखिए होल हो गया, अब हमें वाइट वॉश करा के इसका होल भी भरना होगा, सब कुछ सारे होल्स भरने होंगे और अच्छे से वाइट वॉश करानी होगी। कुछ ये ट्रेडमिल का एक पार्ट ये रखा है और अभी यहाँ से बुक शेल्फ निकल गई है। उस दिन कारपेंटर आया था, आप लोगों के साथ मैंने शेयर किया था, तो उसने निकाली है। अभी ये स्पीकर ये वाले नहीं हुए हैं, टीवी नहीं हुआ है और कुछ एक्सरसाइज की चीज़ें हैं, कुछ कुछ चीज़ें बेटा पैक कर रहा है, उसके पैकेजेस जो रखे हुए हैं। अभी ऊपर भी बहुत सामान है, ये गद्दे वद्दे रजाइयाँ अब ये दिल्ली में जाके काम आएंगे, यहाँ नहीं काम आ रहे थे। चलिए अब आगे देखते हैं। आ, पंचिंग बैग वैसी है। अब ये उसी दिन होगा मुझे लगता है अट्ठाईस तारीख को। और ये देखिए मेरे हस्बैंड आ गए हैं, उनका सूटकेस रखा हुआ है। अभी गए हैं वो लोग कार को विदा करने ग्रेटर नोएडा के लिए। शोकेस भी नहीं हुआ है, अभी ऊपर डिब्बे रखे हुए हैं। कुछ कुछ सामान राहुल ने पैक किए हैं बेटे ने। ये उसने अपना म्यूज़िक सिस्टम एक था, वो स्पीकर था, वो पैक किए हैं। और इधर ये कुछ पैकेजेस हैं, बुक्स के पैकेजेस हैं, ये किताबें और अपना इलेक्ट्रॉनिक और छोटे छोटे जो उनके कनेक्टिंग वायर्स ये सब होते हैं, वो सब पैक किया है। और ये देखिए छोटी सी कार, उनको कार का बहुत शौक़ है, छोटी बड़ी हर तरह की। और अभी बस ये सब भी निकलने हैं और भगवान का भी पैक होना है। एक कार्टन ये वाला बस मैंने पैक किया था, इसमें बेटे ने कुछ ऊपर रख दिया है अपना, नीचे मेरे कपड़े हैं और बाकी नहीं हो पाया क्योंकि मुझे मेरे नी रिप्लेसमेंट हुआ है तो थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। हस्बैंड आए तो उनके साथ फटाफट कर लूँगी। ये इसी वहाँ का था शॉप का, वो भी अभी पैक, वो पैक्ड है ऑलरेडी। और बस ये कार्टन अभी थोड़े भाई उसने भिजवाए थे अग्रवाल पैकर्स ने। इस रूम में भी थोड़ी पैकिंग हुई है। ये स्पीकर जो थे इस कॉर्नर पे एक था, एक इधर था, ये पैक हो गया है। ये एकदम न्यू अभी थोड़े दिन पहले ही लिया था और इसको इसका कार्टन था तो ये पैक कर दिया गया है। और बाकी तो ये कल ही पैक हुआ है। उसके बाद ये राहुल ने किया है, मैंने भी, दोनों ने मिल के साथ में। अभी ये हुई नहीं है, ज़ेरॉक्स मशीन हो गई और ये गिटार्स वगैरह ये सब पैक होने हैं। कुछ सामान यहाँ का पैक हुआ है जो बाहर रखा हुआ है। अभी ये लैपटॉप वगैरह तो राहुल बाद में लास्ट में करेंगे, डेस्कटॉप और ये टीवी भी है छोटा सा। तो चलिए देखते हैं और बाहर क्या क्या हुआ है। बाहर तो मैंने यहाँ दिखाया आपको, ये सब चल रहा है। और किचन अभी हमारा पैक नहीं हुआ है। इधर इस बालकनी में भी बहुत सारे आ, सामान है। सूटकेस भी निकालना है, इसमें शायद कपड़े भी हैं, वुलन कपड़े हैं या बहुत डस्ट भी हो रही है। इधर ये मेरे यूटिलिटी एरिया है, यहाँ पे मैंने कपड़े सुखा दिए हैं और मशीन भी लगा दी है। और बस सब खाना तो बाहर से आ रहा है, खाना आ गया है। यहाँ से देखिए व्यू बाहर का थोड़ा दिखता है। बाहर देखने में मुझे बहुत आनंद आता है, मैं बार बार बाहर देखती हूँ तो फ्रेश हो जाती हूँ। स्काई दिख रहा है सुंदर सा। ये बिल्डिंग बन रही है, ये करीब तीन साल चार साल से बन रही है। अभी मेरे ख्याल से बस एक साल में कंप्लीट हो जाएगी। अब वाइट वॉश वगैरह शुरू हो गया है, पेंटिंग वगैरह।
और विंडो वगैरह लग गई हैं। चलिए अब देखते हैं किचन का हाल। किचन तो अभी बिल्कुल भी पैक नहीं हुआ है, अभी काम चल रहा है। अभी हम लोगों ने, मैंने ब्रेकफास्ट बनाया, सबने पराठा, सब्जी, चाय खाया है। ब्रेकफास्ट घर में ही बना रही हूँ, बाहर से जो आ रहा है लंच और डिनर आ रहा है। फ़िल्टर भी निकलवाना है, फ़िल्टर को डिसमेंटल कराना है, फिर इधर गैस सिलेंडर वापस करना होगा। और मेरे ख्याल से ये ज्योति गैस का है, पता नहीं आ, हमारा ही है शायद। ये भरा हुआ है पूरा, दो दिन पहले ही मैंने लगाया है। किसी से एक्सचेंज कर लेंगे जिनका खाली होगा। और बस अब चलती हूँ मैं नहाने नहाने जा रही हूँ। नहा के फिर मुझे, हमें जाना है यहाँ पे हमारी जो लैंड है वहाँ पे मार्किंग करानी है, क्योंकि फिर इधर आने में हमें थोड़ा वक्त तो लगेगा। बाउंड्री वॉल हो जाती तो अच्छा था। देखते हैं अभी जाके उनसे बात करते हैं बिल्डर से। तो बस हस्बैंड आते हैं, मैं नहा के तैयार हो जाती हूँ और फिर निकलती हूँ। उस टाइम टाइम मिलेगा तो मैं वीडियो शेयर करूँगी। चलिए ठीक है, okay, bye bye, take care. Hello दोस्तों, मैं नहा के आ गई हूँ और बस अब तैयार हो गई हूँ। कपड़े पहन लिए मैंने, अभी थोड़ा वो हल, हल्का सा मेकअप करूँगी। मेकअप है मॉइस्चराइज़र लगाएंगे और फाउंडेशन और थोड़ा सा काजल, लिपस्टिक और सिंदूर लगाएंगे। तो अभी बस नहा के आई हूँ, मैं इनसे आप लोगों से बातें करती हूँ। ऐसा है कि अभी हम निकल रहे हैं और होटल के कुछ रूम हमें एक हफ़्ते के लिए लेने होंगे, क्योंकि यहाँ जब सारा सामान पैक हो जाएगा और किचन भी पैक हो जाएगा, सोने का भी नहीं रहेगा, तब हमको बेड वेड सब पैक हो जाएगा, तो होटल में जाना होगा। ट्वेंटी एट को पैकिंग होगी पूरी और उसके बाद ट्वेंटी एट को पैकिंग है, उसके बाद नेक्स्ट डे लोडिंग होगा और बस ट्रक निकल जाएगा। तो हम लोग twenty twenty eight, twenty nine, twenty eight को पूरा दिन बिजी रहेंगे। बहुत मूवर्स एंड पैकर्स इतनी जल्दी जल्दी पैक करते हैं ना, बहुत फटाफट करते हैं, जिससे कि न, समझ में नहीं आता क्या सामान रखना है, नहीं जो भी सामने दिखता है सब रख देते हैं। तो वैसे हम कुछ कुछ सॉर्ट आउट कर रहे हैं और बस अब निकलेंगे हम ट्वेंटी नाइन्थ को, इसलिए एक हफ़्ते के लिए हमें होटल चाहिए होगा। पाँच तारीख को यहाँ से निकलेंगे, तो उसी के लिए जा रहे हैं, क्योंकि ऑनलाइन हो नहीं पा रहा है। ओयो होटल्स हमने देखे हैं, लेकिन काफ़ी बुकड आ रहे हैं कि नहीं है रूम इतने लंबे समय के लिए खाली। तो चलिए हम जाके खुद देखेंगे, मैं और मेरे हस्बैंड जाएंगे। अभी वो लोग गए हुए हैं कार को भेजने के लिए। और उधर कार चली गई है, अभी फ़ोन पे बात हुई मेरी हस्बैंड से, कार हमारी निकल गई है और अभी वो लोग डाउनटाउन गए हैं। हम हमारी वहाँ लैंड है, उसको देखने और मार्किंग के लिए बात करने या बाउंड्री वॉल के लिए। तो बस अब मैं नहा के आ गई हूँ, अब चलते हैं। आ, सोच रही हूँ मैं कि थोड़ा पैकिंग कर लेते हैं जब तक वो लोग आते हैं। अभी वहाँ जो ओनर जो हैं, बिल्डर हैं, वो वहाँ नहीं है, तो उन्हीं का वेट कर रहे हैं। फिर हम लोगों ने लंच भी नहीं किया अभी, लंच करना है, फिर हम आपसे मिलते हैं। ये मेरा फ़ोन आगे आ रहा है शीशे में। <laughs> चलिए, ओके, बाय, टेक केयर।